मैंने ये सोचु कर दे दिया तिलों से मैं एमोशनल हो रहे हूँ मैं नहीं पढ़ पाम गी आज मैं नहीं पढ़ पाम गी पिछले 40 साल का इतिहा से संतोशानन जी गवा है और पंकर सुबीर नीचे बैठे हैं एक से दस तक अगर किसी कवित्री का नाम हिंदुस्तान के मंच पर आता है तो वो कविल एक नाम है जिसका नाम है डॉक्टर अंजुम रहबर मैं चाहता हूँ एक बार पूरा इंदौर जोरदार तालियों की गड़गराट के साथ आदर्णी अंजुम रहबर का स्वागत करे उनका इस्तक्बाल करें आदर्णी अंजुम रहबर मंच पर बिराजे आदर्णी अंजुम रहबर कुछ मेरे अनुज भी हैं कुछ अगरज भी हैं और इंदौर के सामेई हजरात शोता गण और प्रजातंत अखवार का जो समू है उसको बहुत बहुत मुबारक बात हमारे मंच कविताओं को लेकर बहुत खाली खाली नज़र आने लगे हैं लेकिन आज मैंने कुछ छोटे भाईयों की कविता सुनी जिनको पहली बार सुना तो लगा के मंचों पर अब कविताओं जिन्दा होगी आप लोग ये तो नहीं कहूंगी के ठक गए हैं लेकिन पता नहीं कहां से कहां तक पहुँचा दिया मुकुट जी नहीं सौगराती करवा दी उन्होंने तो मैं बहुत दुविदा में थी बहुत परेशान थी क्या मुझे बलाया जाएगा मैं क्या करूंगी चलिए मैं तो अपनी शायरी आपको सुनाओंगी एक बार तालियं बचा कर मुझे एहसास दिला दीजिए शादी के बाद पहला नेक तो बड़ी बेहन का ही लगता है न ऐसे लिए आपको बलाएगा तेरी आदों को प्यार करती हूँ सो जनम भी निसार करती हूँ तुझको फुर्सत मिले तो आजाना मैं तेरा इंतजार करती हूँ मैं तेरा इंतजार करती हूँ चार पंक्तियां सुनाओंगी कुछ कहूंगी तो अच्छी बात नहीं अपनी अपनी खिसमते हुआ करती हैं अब चार पंक्तियां सुनेगा गम की उलजी हुवी लकीरों में अपनी तकदीर देख लेती हूँ आइना देखना तो भूल गई तेरी तस्वीर देख लेती हूँ आप लोगों को अच्छा तो लग रहा है ना मेरे अपने इंदोर शेहर में एक मेरा रिष्टा था इस शेहर से वो सुना कर जाओंगी आज जो भी सारी दुनिया को मैंने नहीं सुनाया है यकिन मानी है ये किसी नाम का नहीं होता ये किसी धाम का नहीं होता प्यार में जब दलक नहीं तूटे दिल किसी का मुका नहीं होता दिल किसी का मुका नहीं होता अब ये सिसला बहुत देर तक चला सकती हो लेकर लाग एक एक मतला एक एक शियर इतने करीब वाके सदा दे कया मुझे जब एक पंक्ती को दो तीन बार पढ़ू तो आप लोगों को क्या करना है स्वागत इतने करीब वाके सदा दे गया मुझे मैं बुजू रही थी कोई हवा दे गया मुझे मैं बुजू रही थी कोई हवा दे गया मुझे अब सुनना अंदौर वालो शायरी पैदा होती है अंदौर शहर से स्वागत जीने का एक मिज़ा जुनाया दे गया मुझे मांगा था मैंने जहर दवा दे गया मुझे मांगा था मैंने जहर दवा दे गया मुझे अच्छा अन्यम जी बबाबाबाना अब ये मकता बहुत कम पढ़ती हूँ लेके दिल करता है उसुने भी खाक डाल दी अन्जू की कबर पर उसने भी खाक डाल दी अन्जुं की कबर पर वो भी महबतों का सिला दे गया मुझे वो भी महबतों का सिला दे गया मुझे एक मतला एक शेर और सुनाती हूँ फिर एक मुकंबल घजल पूरी घजल आपको सुना हुए मजबूरियों के नाम पे सब छोड़ना पड़ा मजबूरियों के नाम पे सब छोड़ना पड़ा जब एक पंक्ती को मैं साथा बार पहलू तो आपको तालिय बजाना है इस समझ लेना मजबूरियों के नाम पे सब छोड़ना पड़ा मजबूरियों के नाम पे सब छोड़ना पड़ा दिल तोड़ना कठिन था मगर तोड़ना पड़ा बहुत सारी बेटियां बेहने मुझे नजार आ रही है मेरी पसंद और उति सब की पसंद और अंजुम की जिंदगी का याईना है ये शेर मेरी पसंद और उति सब की पसंद और इतनी जरा सी बात पे घर छोड़ना पड़ा दिल तोड़ना कठिन था मगर तोड़ना पड़ा अब जोर्दार तालियां बजाएं जरा सा मुझे भी सुकून आजाए एक घजल मैंने कभी शर्माई शू में पढ़ी थी बहुत देर से एक घजल के लिए मुझे हुक्म दिया जा रहा है अगर आप सब की अजाज़त हो तो मैं ओ घजल सुना दूँ उस घजल की रदीफे नहीं चाहिए अगर आप सब मेरे साथ गुन गुनाएंगे यूं कहूं कि मेरी इस घजल के साथ सफर करेंगे तो घजल का मज़ा दो बाला हो जाएगा सुनाओ इजासत कैसे देते हैं दौर वाले प्यार नजरों में आना शुक्रिया अब मुझे अच्छा लगेगा प्यार नजरों में आना नहीं चाहिए प्यार नजरों में आना नहीं चाहिए प्यार नजरों में आना नहीं चाहिए हां उसको कुछ जाद ही समझ में आ रहा है अगर ठंड में भी ऐसा होता है तो भोट गरिमी में बहुत परिशान ही होती होगी आपको प्यार नजरों में आना नहीं चाहिए प्यार नजरों में आना नहीं चाहिएैं रात दिन मुस्कुराना रोज मिलना मिलना नहीं चाहिए रोज मिलना मिलाना नहीं चाहिए बहुत अच्छी गजल में, बहुत मूर में सुना रही थी मैं माफी चाहती हूँ इसमें दिखावी की कोई बात नहीं है मैं थोड़ा सा गरम पानी पीलू फिर सुनाती हूँ प्यार नजरों में आना नहीं चाहिए अगला शेर और सुनाती हूँ लोग पागल समझने लगेंगे तुम्हे जादा देर तक मुस्कुराना भी दीरवानगी का सुबूत हुआ करता है लोग पागल समझने लगेंगे तुम्हे लोग पागल समझने लगेंगे तुम्हे रात दिल मुस्कुराना नहीं चाहिए रात दिल मुस्कुराना आप मेरे साथ गाएं तो मुझे अच्छा लग जाएगा तुछा सा मेरा साथ हो जाएगा रात दिल मुस्कुराना नहीं चाहिए बारिशों के इरादे खतरनाक है बारिशों के इरादे खतरनाक है अब पतंगे उडाना नहीं चाहिए और जोशेद मुझे सुनाना है और इंदोर शेहर में सुनाना है है स्वागत ऑंजand जिवा वा वा मैने ये सोचव कर ढेदिया दिल उसे मैने ये सोच कर ढेदिया दिल उसे मैं नहीं परद ये जाए जा भी आज Ny ये डेके डिवा पर बो स़्य नहीं परफॉम्री नहीं नहीं ऐसे देखें अंजुम जी मित्रों मैंने जैसा शुरू में कहा था आज का काविस हमारों अंजुम रहवर जी के लिए बहुत कठिन परिक्षा है हम समझ सकते हैं कि आज वो किस दौर में आई हैं लेकिन मुझे ये भी पता है मेरा तीस वर्ष कहते हैं और उनसे कहते हैं कि अंजुम जी बस अब आपकी आउशकता है और आज अंजुम जी निश्यत रूप से आपकी परिक्षा की घड़ी है एक बार इंदौर के लोगों जरा जोड़दार तालियों की गढ़गराट के साथ अंजुम जी को हिम्मत दीजिए होसला दी रोता वो आशिरवात देने वाले आपके आशिरवात दाता आपकी हिम्मत बनकर खड़े हैं ऐसे समय पर निश्यत रूप से आपका होसला मुझे पता है मेरी बहन पर मुझे पुरा विश्वास है और मैं दो पंक्तियां अंजुम जी के सम्मान में पढ़ रहा हूं मित्रो आपके इतनी तालियां बजनी चाहिए कि उनका होसला वही लोट याए कि इस रस्वंती रात में सुन तेरी आवाज मन रविशंकर हो गया तन बिर्जु महराज जरा जोड़दार तालियां बजाए और मेरा विश्वास है कि अंजुम जी पुना अपने उस तेवर से आपक करिएगा माफी चाहती हूं कोई बात में थोड़ा एमोशनल हो गई थी अब लेकिन आपकी संभावबत ने मुझे फिर से एक हिम्मत एक होसला दिया मैं क्या हुआ है बैठ जाएए बैठ जाएए जो लोग खड़े हैं वो बैठ जाएए पीछे के लोगों को दिखने का है बैठ जाएए क्या शेच पड़े थी मैं मैंने ये सोच कर दे दिया दिल उसे मैंने ये सोच कर दे दिया दिल उसे दिल किसी का दुखाना नहीं चाहिए और ये शेद अपनी नौजवान बहनों को लड़कियों की बात कर रहा था मेरा छोटा भाई तो तुम्हारे लिए भी ये सही होता है एक गमूले में अंजुम कटे जिन्दगी क्या बात है वई एक गमूले में अंजुम कटे जिन्दगी हर जगा गुल खिलाना नहीं चाहिए हर जगा गुल खिलाना नहीं चाहिए रोज मिलना मिलाना नहीं चाहिए झाल झाल